अब तो भई लवकेश भी मान रहे हैं कि शिवानी कुमारी में जो है घमंड आ चुका है चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आखिरकार ये पूरी कन्वर्सेशन क्या है ये पूरी गौसिप क्या है पूरी गौसिप सुनने के बाद आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताईए कि क्या शिवानी में सेफ होने के बाद सच में घमंड आ चुका है अपनी जनता का अपने फॉलवर्स का क्या घमंड आ चुका है जो की एक नहीं घर के काफे सारे लोगों को दिखाई दिया और काफे सारे लोगों ने ये ही एकी बात जो है वो बोली है देखिए followers तो followers का मतलब की घमढ़ होना भी चाहिए पर किसी को दिखना नहीं चाहिए और किसी को नीचा नहीं दिखाना चाहिए तब वो followers जो है माइने रखते है नहीं तो अगर वो followers वो subscribers अगर कुछ ऐसी चीज देखते हैं अब वो आपको अंसब्सक्राइब कर देते हैं तो यही चीज जो है कहीं न कहीं शिवानी के साथ ना हो जाएं। मेरे को भी लग रहा है और अर्मान का कहना यह है कि यह हमेशा अपनी जनता के बारे में बोलते तो क्या इसकी जनता वो सब चीजें नहीं देख रही है। तो यहाँ पर लौकेश का भी कहना यह है कि भाई मैंने समझाया है कि उसको समझाया कि ऐसी हरकते मत कर अभी उसके उपर है कि वो कैसा लेती है कैसा नहीं लेती है ये बात तो सही है कि सब लोगों को लग रहा है कि शिवानी में घमंडा आ चुका है शिवानी फर्स टाइम जो नॉमिनेट हुई वो काफे ज़दा डर गई थी और डरना भी लाजमी है इसमें कोई बुरी बात नहीं है पर शिवानी सेफ होने के बाद जो है काफे ज़दा खुश हुई उसको एक भरोसा आ गया अपनी ओडियंस के उपर कि मेरी ओडियंस जो है मुझे देख रही है और वो मुझे सेफ जरूर करेगी इसके बाद जो है शिवानी जो भी चीज हो उस चीज को जो है वो किये जा रही है अगर वो गलत भी है तो अगर उसकी गलती भी कोई बता रहा है कि तो यहाँ पर गलत अगर उसके दोस्त भी बता रहे है कि तो इसे पर गलत जा रही है तो शिवानी जो है उस चीज़ को मान नहीं रही है और एक को नहीं काफे सारे लोगों को सब कंटेस्टन को अल्मोस्ट लग रहा है कि शिवानी में अचानक घमंड दिखने लग गया है तो क्या आप लोग अगर लाइफ फीट या एपिसूडस वगरा शिवानी जामशका है